Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं गर्भ में लड़का किस साइड ज़्यादा रहता है या लड़का होने पर आपको किस तरफ ज़्यादा महसूस होगा कि आने वाली संतान आपकी एक बेटा ही है। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी प्रेगनेंसी से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जो कि फर्स्ट मंथ से लेकर के थर्ड मंथ के बीच में बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा अप डाउन होते रहते हैं। हार्मोन्स की वजह से जो सिम्टम्स होते हैं बदलते रहते हैं। पूरी प्रेगनेंसी ऐसे लक्षण होते हैं जो दिखाई देते हैं। काफ़ी जो लक्षण है वो नौ महीने तक ही दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ लक्षण ऐसे होते हैं कि जो फर्स्ट मंथ से लेकर थर्ड मंथ के बीच में ही दिखाई देते हैं। तो ऐसे ही लक्षण हम आपको बताने वाले हैं। चैनल को आपको सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना है। देखो, आपको प्रेगनेंसी के समय ये देखना है कि आपको थर्ड मंथ के बाद, जैसे आपका थर्ड मंथ ख़त्म हो जाता है, ठीक है, थर्ड मंथ आपका ख़त्म हो गया, इसके बाद आपको फोर्थ मंथ चल गया, चौथा मंथ जब आपका चल जाता है, इसके बाद आप ये देखेंगे कि आपका जो बच्चा है, आपके बच्चे ने मूवमेंट की है या नहीं की, आपको मूवमेंट फुल फील हो रही है या नहीं हो रही, हलचल फील होती है। आपको तीसरे महीने तक कोई भी हलचल फील नहीं हुई है, चौथा महीना भी निकल गया, पाँचवा महीना भी निकल गया, छठवें महीने पर आपको देखो, या तो स्टार्टिंग में या बीच में या फिर लास्ट में, छठवें महीने पर अगर इनमें से कभी भी आपको हलचल महसूस होती है बच्चे की, तो आप मान लीजिए कि आपके आने वाली संतान एक बेटा होगा। अगर आपको देखो तीसरे महीने पे, तीसरा महीना आपका लगता है या फिर बीच में पंद्रह दिन चले जाते हैं या लास्ट में फील होती है, तो ऐसा माना जाता है कि आने वाली संतान एक लड़की होती है। लड़की जो होती है ऐसा माना जाता है कि जल्दी चलना हलना फिर शुरू कर देती है, उसकी मूवमेंट हलचल जल्दी फील होने लग जाती है, ऐसी बुजुर्ग दादी माएँ बताया करती हैं। अगले लक्षण की बात करते हैं तो आप अगला लक्षण की बात करते हैं तो अगर आपको देखो चौथे महीने से आपको सीधी साइड सोना पसंद है, सीधी करवट सोना पसंद है और आपका जो बच्चा है आपको ज़्यादातर महसूस सीधी साइड ही होता है या फिर नाभि के नीचे होता है। आप जब खाना खाती हैं, बैठती हैं, तो आपको आपका पेट जैसे आप बैठती हैं तो अड़ता है, बहुत ज़्यादा अड़ता है, या फिर आपको एक चुभन सी महसूस होती है अपने कलेजे के पास में, ठीक है, आपके कलेजे में जो कलेजा होता है वहाँ पर आपको एक जलन सी फील होती है, आपको ये ऐसा कुछ लगता है तो ये आने वाली संतान एक लड़का होता है। अगले लक्षण की बात करते हैं, अगर आपको पूरी ही प्रेगनेंसी देखो हिचकियाँ आती हैं, ये बहुत ही अनोखा सा लक्षण है, हमारी जो बहुत ही गर्भवती महिलाएं उन्होंने बताया था और हमारे सब्सक्राइबर के काफ़ी सारे कमेंट थे ऐसे। अगर आपको पूरी प्रेगनेंसी हिचकी आती है, थर्ड मंथ के बाद ही हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं और पूरी प्रेगनेंसी आपको आती हैं, तो ऐसा माना जाता है कि हिचकियों का आना एक लड़का होने का संकेत होता है। ऐसी स्थिति में आपने बेटे को कंसीव किया है। अगले लक्षण की बात करते हैं, अगर आपको पूरी प्रेगनेंसी खट्टी डकारें आती हैं, खट्टी खाना खाते हैं या फिर बीच में भी आपको खट्टी डकारें आती ही रहती हैं, तो ये एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगर ऐसा आपके साथ कुछ भी नहीं होता है तो ये एक लड़की होने का लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने बेटी को कंसीव किया है। तो ये कुछ लक्षण थे जो हमने आपके साथ शेयर किए कि आपका बेटा किस करवट, आपके घर में अगर लड़का है तो वो किस करवट ज़्यादा रहेगा, तो सीधी साइड आपका बच्चा ज़्यादा रहेगा अगर आपके घर में लड़का है। तो आप जान सकते हैं इन लक्षणों से। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय श्री कृष्णा।